दोस्तों आज हम बात करेंगे बबूल के पत्ते और इसके फली के बारे में, जो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों ये बबूल का पेड़ है और आपके आसपास में आसानी से ये पौधा मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जो इसके पत्ते और जो इसके फली होते हैं वो औषधि गुणों से भरपूर होते हैं। ये कई बीमारियों को ठीक करने के लिए बहुत ही गजब की काम करती है इसके पत्ते और इसके फली। दोस्तों अगर आपको धात की समस्या है, महिलाओं में लिकोरिया की समस्या है, पुरुषों में नाइटफॉल की समस्या है, तो ऐसे समस्याओं में इसके पत्तों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, इसके फलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है इसके पत्ते और इसके फलियों के इस्तेमाल से। कितनी भी पुरानी समस्या हो धात रोग की, अगर इस पत्ते और इसके फलियों का कंटिन्यू इस्तेमाल आप करते हैं तो आपकी समस्या बहुत ही जल्द ठीक हो जाती है। अगर जो महिलाएं लिकोरिया रोग से परेशान हैं, सफ़ेद पानी आता है, वाइट वाइट डिस्चार्ज होता है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही रामबाण औषधि है ये। चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसे इस्तेमाल करना है। आपको कुछ इसके पत्ते ले लेने हैं और इसके बबूल के फली, दोनों को बराबर मात्रा में सुखाकर आपको पाउडर बना लेना है और उसमें थोड़ी सी मिश्री मिला लेना है। दोस्तों इस्तेमाल करने का तरीका, सुबह शाम पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में आपको ताज़े पानी से इस्तेमाल करना है। आप सात से आठ दिन इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ही आराम लगेगा। दवा आप कंटिन्यू रखिएगा, कुछ दिनों तक आपकी समस्या जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों ये देसी औषधि है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बिल्कुल ये सेफ है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ऐसे रोगों में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, घंटी को दबाएंगे और लोगों में शेयर करेंगे। नमस्कार दोस्तों।